हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का नियो वर्ल्ड के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि फाइनली एक और नया नोटिफिकेशन जारी हो चुका है एनवीएस की तरफ से। जी हां दोस्तों, नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से टीचर की भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। जी हां दोस्तों, आपको दिखा देते हैं। सबसे पहले ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, 15 अक्टूबर को ये जारी कर दिया गया है। और इस वैकेंसी के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कब से कब तक आवेदन चलेंगे, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के अंदर मिलने वाली है। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि आपको ये फॉर्म कैसे भरना है। जी हां दोस्तों, नवोदय विद्यालय समिति के लिए इस वैकेंसी के लिए आपको केवल ऑफलाइन ही अप्लाई करना होगा। आपको ये फॉर्म भर के कहां पर जमा कराना है और सारी जानकारी आपको मिलने वाली है, तो बने रहेगा लास्ट तक वीडियो को देखेगा। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप सभी से शिकायत भी है, आप वीडियो देखते हैं पर लाइक नहीं करते, तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को लाइक कीजिएगा। लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए लाते हैं ढेर सारी भर्तियों की जानकारी। जो भी नई वैकेंसी निकलती है, चाहे वो राज्य सरकार की हो या फिर केंद्र सरकार की हो, सारी वैकेंसियों की जानकारी आपको हमारे ही चैनल के माध्यम से देखने को मिलती है। तो रोजाना सरकारी नौकरी की जानकारी पाने के लिए इसी प्रकार तो हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें, वीडियो के नीचे लाल बटन को दबा दें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वैकेंसियों की सूचना आपको रोजाना मिल सके। तो चलिए दोस्तों फटाफट से शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि एनवीएस यानी कि नवोदय विद्यालय में जो भर्ती निकाली जा रही है ये बिल्कुल सीधी भर्ती है। यहां पर आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली है। सीधी भर्ती के तहत आपका सिलेक्शन होगा। ऑल इंडिया की वैकेंसी है, पूरे भारत के लिए भर्ती है। भारत में किसी भी स्टेट में आप रहते हो, चाहे राजस्थान, गुजरात, यूपी, पंजाब, हरियाणा, तो आप सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हो। इस वैकेंसी के लिए कुछ पोस्ट ऐसी है जिसमें बिना बीएड के भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप 12वीं कक्षा पास हैं तो भी, ठीक है। आपको लेके चलते हैं सीधा हमारी Official Website पर, जहां पर आपको इस वैकेंसी की पूरी जानकारी मिलेगी। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, हम हमारी Official Website पर आ चुके हैं। हमारी Official Website पर आने के लिए आप गूगल में सर्च कर सकते हैं tips viral buzz dot X Y Z. जी हाँ दोस्तों, W W W dot tips viral buzz dot X Y Z को आप गूगल में सर्च करेंगे तो आप सीधा हमारी Official Website पर आ जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर नवोदय विद्यालय समिति एनवीएस की तरफ से वैकेंसी आ चुकी है। कौन कौन सी पोस्ट है वो यहां पर आप नजर डाल सकते हैं, देख सकते हैं। आर्ट टीचर की वैकेंसी है, म्यूजिक टीचर की वैकेंसी है, पीटी टीचर की है, मतलब फिजिकल एजुकेशन टीचर की है, पीटीआई जिसे हम बोलते हैं, और लाइब्रेरियन की वैकेंसी है और स्टाफ नर्स की भी वैकेंसी यहां पर देखने को मिल रही है। आवेदन केवल आपको ऑफलाइन ही करना है, मतलब आप बाय पोस्ट या स्पीड पो-, स्पीड पोस्ट या फिर कुरियर के द्वारा भी आप अप्लाई कर सकते हैं।
सिलेक्शन प्रोसेस में केवल आपकी मेरिट के आधार पर सिलेक्शन होगा, मतलब कि आपकी ना तो कोई एग्जाम होगी ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा। सैलरी आपको मिल रही है बीस हजार से लेके छब्बीस हजार दो सौ पचास पचास रुपए पर मंथ आपको सैलरी मिल रही है। ऑल ओवर इंडिया की जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं कक्षा पास या फिर ग्रेजुएट पास या फिर पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट पास अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इनमें से एक भी क्वालिफिकेशन आपके पास है तो आप आवेदन जरूर कीजिएगा, आवेदन कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी 96 है और आवेदन कब से कब तक चलेंगे तो यहां पर आप देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स में सारी जानकारी है कि आवेदन जो है 15 अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर 2020 तक चलेंगे। इंपॉर्टेंट लिंक्स में आपको डाउनलोड नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक साथ ही साथ आपको मिल जाएगा। तो यहां पर आपको फर्स्ट लिंक मिलेगा, क्लिक here पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते आप सीधा ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे आ जाएंगे। तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं हम सीधा नोटिफिकेशन पे आ चुके हैं और यहां पर आपको वैकेंसी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। इकतीस अक्टूबर 2020 तक आप आवेदन कर सकते हैं। यहां पर आप देखते हैं, यहां पर आपको एड्रेस भी मिल जाएगा, कौन कौन सी पोस्ट के लिए आप कहां कहां पर एप्लीकेशन फॉर्म को भर के जमा करा सकते हैं। तो म्यूजिक टीचर के लिए ये रहा एड्रेस और ये रही टोटल वैकेंसी, और यहां पर आर्ट टीचर के लिए टोटल वैकेंसी और ये रहा एड्रेस पिन कोड के साथ। और यहां पर पीटी मेल के लिए टोटल वैकेंसी इतनी है, एड्रेस ये रहा, और फीमेल के लिए यहां पर आप देखते हैं टोटल वैकेंसी इतनी है और एड्रेस ये रहा। तो यहां पर आप देखते हैं एड्रेस भी है, टोटल वैकेंसीज भी है और वहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको पूरी जानकारी दी गई है। इकतीस अक्टूबर 2020 जो है लास्ट डेट है आवेदन करने की। दोस्तों यहां पर आप देखते हैं म्यूजिक टीचर के लिए, आर्ट टीचर के लिए और पीटी के लिए, मेल फीमेल के लिए और लाइब्रेरियन के लिए जो सैलरी है वो है छब्बीस हजार दो सौ पचास रुपए पर मंथ। वहीं स्टाफ नर्स के लिए बीस हजार रुपए पर मंथ सैलरी है। तो यहां पर आप देखते हैं पोस्ट वाइज सैलरी यहां पर पर्टिकुलर मेंशन कर रखी है। और नीचे आप जाएंगे तो आपको और भी जानकारी मिलेगी, जैसे कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन कि आर्ट टीचर के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, मतलब कि ये भी होनी चाहिए, तो यहां पर आपको प्लस पॉइंट रहेगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जानकारी भी आप ले सकते हैं। अब आप नीचे आएंगे तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी मिल जाएगा। यहां पर साफ साफ बताया गया है कि बाय हैंड या फिर स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर द्वारा या फिर कुरियर द्वारा आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर के जमा करा सकते हैं। दोस्तों ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपकी वैकेंसीज हैं, लेकिन आपको बता दें जो सैलरी मिलेगी वो एज ए परमानेंट स्टाफ के अकॉर्डिंग ही आपको सैलरी मिलेगी। यहां पर किस डिस्ट्रिक्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो मेंशन कर दीजिएगा। जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया कि एक पोस्ट के लिए अलग-अलग एड्रेस है, तो उस एड्रेस को यहां पर आप फिल कर सकते हैं। उसके बाद किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो दीजिएगा। टेलीफोन नंबर या मोबाइल नंबर आपका जो भी है वो डाल दीजिए। उसके बाद ईमेल आईडी, आपका नाम, आपके पिताजी का नाम, date of birth, full address डालना है। होम डिस्ट्रिक्ट क्या है, क्या है आपका जहां पर आप रहते हैं। उसके बाद में कैटेगरी, किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं वो आपको यहां पर लिख देना है। और यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि अगर आपका कोई भी रिलेटिव या फिर कोई भी मिलने वाला अगर नवोदय विद्यालय समिति में वर्क कर रहा है तो उसके बारे में आप जानकारी दे सकते हैं, जैसे कि वो कौन सी, उनका, उनका नाम क्या है और वो किस पोस्ट पे काम कर रहे हैं और कब से कब तक काम कर रहे हैं। ठीक है, आधार नंबर यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, आप चाहे तो दे सकते हैं, अदरवाइज आप छोड़ सकते हैं।
और यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी 10वीं, 12वीं, ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट, अगर आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन इनमें से वो आप यहाँ पर डिटेल्स दे सकते हैं। आपके यहाँ पर मार्क्स दे सकते हैं, कितने में से कितने आए हैं और परसेंटेज आप बता सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बीएड, सीटेट या जो भी है आपके पास वो डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर आपको अटैच करने हैं, वो भी आपको फोटोकॉपी के तौर पे, ठीक है। फोटोकॉपी ही आपको यहाँ पर लगानी है, ओरिजिनल दस्तावेज नहीं लगाने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फोटोकॉपी देनी है आपके आधार कार्ड की, एड्रेस प्रूफ की, आईडी प्रूफ की, डॉक्यूमेंट्स की, जो भी है आपके पास में सर्टिफिकेट वो लगा देने हैं। नीचे जाएंगे तो आपको और भी जानकारी मिल जाएगी दोस्तों। यहाँ पर जो भी जानकारियां हैं वो आपको फिल करनी है। उसके बाद में यहाँ पर आपके सिग्नेचर करके आपको ये एड्रेस पे बताए हुए एड्रेस पर आपको भेज देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एड्रेस ऊपर ही मिल जाएंगे, उन एड्रेस पर आपको भर के जमा कराने होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पोस्ट वाइज एड्रेस दिए गए हैं, इनमें से जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस एड्रेस पर आपको फॉर्म भर के भेजना होगा, ठीक है। 31 अक्टूबर 2020 लास्ट डेट है। अगर आपको इस वैकेंसी के रिगार्डिंग कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब।